तो गाइस क्या आप एक बढ़िया सा room Heater ढूंढ रहे हैं बट आप कंफ्यूज थे कि आपको कौन सा room Heater लेना चाहिए, रेडिएंट, कन्वेक्शन या फिर Oil Filled room Heaters. कौन से वाले में कितनी बिजली जाएगी, कौन जल्दी रूम को गर्म करेगा एंड कितने प्राइस के room Heaters हमें लेने चाहिए, हज़ार रुपये वाले, पंद्रह सौ रुपये वाले, दो हज़ार रुपये वाले या छः से बारह हज़ार रुपये वाले। तो दोस्तों ऐसे सवाल आपके मन में ज़रूर आ रहे होंगे, but don't worry guys, in today's video मैं आपको room Heater के बारे में काफ़ी आसान शब्दों में समझाऊंगा ताकि आपको और कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े और आप अपने ज़रूरत के हिसाब से Best room Heater खरीद सकें। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ गाइज। गाइज हमारे इंडियन मार्केट में मेनली थ्री टाइप के room Heater मिलते हैं, रेडिएंट room Heaters, दूसरा है Convection room Heaters and तीसरा Oil Filled radiator room Heaters. तो गाइस पहले मैं आपको तीनों टाइप के room Heaters के बेसिक फंक्शनैलिटीज एंड फीचर्स बता देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग सके कि आपको कौन से room Heater लेने चाहिए। एंड लास्ट में आपको तीनों टाइप के टू Best room Heaters बताऊंगा जो आपको हंड्रेड परसेंट लेने चाहिए, क्योंकि इस वीडियो के बनाने से पहले हमने काफ़ी रिसर्च किया है room Heaters के बारे में ताकि आपको best value for money product he suggest कर पाएँ। एंड सभी का बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वीडियो के बाद जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस जानते हैं पहले कि तीनों टाइप के room Heater कैसे होते हैं, कैसे काम करते हैं। तो गाइस आते हैं अपने पहले टाइप की तरफ जो है Radiant room Heaters. ये room Heaters आप में से ज्यादातर लोगों ने हर जगह देखा होगा क्योंकि ये सबसे सस्ते room Heaters होते हैं। इनकी प्राइस हजार रुपए से दो हजार रुपए के आसपास होती है। एंड इसकी फंक्शनैलिटी की बात करें तो ये आपको एक हीटिंग एलिमेंट के साथ देखने को मिल जाता है जो मेनली थ्री टाइप्स के होते हैं, quartz, halogen and carbon fibre. बात करें इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन की तो Radiant room Heaters 400, 800, 1200 वाट तक बिजली लेते हैं। डिपेंड करता है कि आप कैसे यूज़ कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास दो हीटिंग एलिमेंट वाला room Heater है एंड दोनों 400 वाट ईच कंज्यूम करता है और इन केस अगर आप सिंगल मोड में यूज़ कर रहे हैं तो 400 वाट ही जाएगा एंड अगर आप दोनों साथ में यूज़ कर रहे हैं तो 800 वाट जाएगा। तो ऐसे काम करता है गाइज इसका इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन। तो चलिए बात कर लेते हैं Radiant room Heaters के प्रोज एंड कॉन्स की। प्रोज की बात करें तो सबसे पहले ये काफी बजट फ्रेंडली है गाइज, आपको हजार रुपए से पंद्रह सौ रुपए में बेस्ट से बेस्ट मॉडल मिल जाएगा। दूसरा इसमें आपको फास्ट हीटिंग देखने को मिल जाता है। तीसरा ये काफी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है दूसरे टाइप के room Heater से। बात करें कॉन्स की तो सबसे पहले कॉन है, ये थोड़ा सा अनसेफ माना जाता है अगर आप अच्छे से यूज ना करें, स्पेशली उन घरों में जहाँ पे बुजुर्ग एंड बच्चे रहते हैं। बट आप कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो ये चीज को अवॉइड कर सकते हैं, लाइक दो तीन घंटे यूज करने के बाद room Heater को बंद कर देना जब रूम थोड़ा सा गर्म हो जाए एंड लाइक कोई भी ऐसा फ्लेमेबल सामान सामने ना रखना। दूसरा कॉन ये है कि ये जितनी जल्दी रूम को गर्म करता है उतनी जल्दी ठंडा भी कर देता है। अब बात करते हैं अपने second type of room Heaters के बारे में जो कि है Convection room Heaters. तो ये room Heaters कुछ इस टाइप के दिखते हैं गाइज। बात करें अगर इसकी फंक्शनैलिटी के बारे में तो इसके अंदर भी आपको हीटिंग एलिमेंट मिल जाता है, बट डिफरेंशिएट ये गाइज इसका मॉडल थोड़ा सा अलग है। इसके अंदर आपको एक ब्लोअर फैन देखने को मिलता है जो कंटिन्यूसली गर्म हवाओं को बाहर फेंकता है एंड आपको एक कमाल का हीटिंग एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है guys. And guys convection room heaters Indian market में सबसे ज्यादा बिकते हैं गाइज, सबसे ज्यादा। आते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के ऊपर। तो सबसे पहला प्रो इसका ये है गाइज, ये भी बजट फ्रेंडली है।
ये भी आपको हज़ार से पंद्रह सौ, दो हज़ार तक बेस्ट से बेस्ट मॉडल देखने को मिल जाता है, जो काफी अच्छी बात है। दूसरा, इसमें भी आपको फास्ट हीटिंग देखने को मिल जाती है। एंड गाइस बात करें हीटर को बंद करने के बाद कितनी देर तक रहता है, तो Radiant room Heater से कंपेयर करें तो इसकी लास्टिंग थोड़ी सी ज्यादा है Radiant room Heater से। तीसरा, ये रूम हीटर्स थोड़े से Radiant room Heater से थोड़े सेफ माने जाते हैं, बट गाइस मेरे हिसाब से तो सारे रूम हीटर्स आपको थोड़े सावधानी से ही चलाने चाहिए, except oil filled radiator room heaters. क्यों, आगे जानेंगे। आते हैं इसके कॉन्स के ऊपर। तो गाइस इसका पहला कॉन ये है कि ये इलेक्ट्रिसिटी लगभग 2000 वाट कंज्यूम करता है, अगर कंपेयर किया जाए Radiant room Heater से तो दो गुना से भी ज्यादा। इसका दूसरा कॉन ये है गाइस, क्योंकि इसका फंक्शनैलिटी ऐसी है कि इसके अंदर से गर्म हवा बाहर आती है, जिसकी वजह से हमारे रूम में थोड़ी सी ड्राइनेस एयर में आ जाती है एंड थोड़ा सा ह्यूमिडिटी कम हो जाता है। बट इस चीज़ को हम प्रिवेंट कर सकते हैं अगर हम एक लाइक छोटे बर्तन में कोने में अपने रूम में कहीं पे अगर पानी को रख दें थोड़ा सा, तो वो थोड़ा सा बेटर हो सकता है और थोड़ा सा वेंटिलेशन वगैरह अगर सही हो तो ये प्रिवेंट हो सकता है। एंड ये टिप गाइस आपको Radiant room Heaters के साथ भी फॉलो करनी चाहिए तो आपको बेटर होगा। तो फाइनली गाइस आते हैं best type of room heaters के बारे में, जो कि है oil filled radiator room heaters, जिसे हम Ofr भी कहते हैं। ये कुछ इस तरह के दिखते हैं गाइस। बात करें इसकी फंक्शनैलिटी के, तो इसके अंदर आपको Oil Filled देखने को मिल जाता है, जो हीटिंग एलिमेंट्स की मदद से गर्म होता है, जिससे आपको काफी लॉन्ग लास्टिंग हीटिंग इफेक्ट देखने को मिल जाता है गाइस। इसको कंटिन्यू दो आवर्स चलाने के बाद आपके रूम का टेम्परेचर काफ़ी गर्म हो जाता है गाइज, एंड आपको काफ़ी अच्छा फील करवाता है ये रूम हीटर्स। एंड गाइज ये चीज़ बाकी के दो टाइप्स में आपको नहीं मिलती, because radiant and convection room heaters spot यानी सीमित जगह पर ही वर्क करते हैं, सीमित जगह को ही गर्म कर पाते हैं। एंड यूज हमें दो तीन आवर से ज़्यादा ऑन भी नहीं रख सकते उन दो टाइप्स के रूम हीटर्स को, क्योंकि सेफ्टी रीजन भी हमें फॉलो करनी है, जो मैंने आपको पहले बताया था। बट Ofr में ऐसा नहीं है guys. And guys Ofr के कुछ मॉडल्स में ब्लोअर फैन देखने को मिल जाता है, जिसे पीटीसी मॉडल भी कहा जाता है। चलिए जानते हैं प्रोज एंड कॉन्स की। तो पहला प्रो ये है गाइज कि ये बच्चों एंड बूढ़ों के लिए भी काफी सेफ होते हैं। दूसरा, ये काफी साइलेंटली काम करते हैं कंपेयर किया जाए कन्वेक्शन टाइप के रूम हीटर से तो। तीसरा गाइज, ये बंद करने के बाद भी लंबे समय तक आपके रूम को हीटिंग इफेक्ट देते रहते हैं, जो काफी अच्छी बात है। चौथा, आपको इसमें air dryness and oxygen burning जैसे प्रॉब्लम्स देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलते। कॉन्स की बात करें तो गाइज पहला कॉन ये है कि ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव रूम हीटर्स होते हैं। इसके प्राइस लगभग छह से बारह हजार रुपए के आसपास होती है अगर आप अलग अलग मॉडल को देखें तो। दूसरा कॉन ये है गाइस कि ये इलेक्ट्रिसिटी भी ज्यादा लेते हैं, लाइक 2400 वाट से लेके 2900 वाट तक।
तो गाइस अब बात करते हैं हम फाइनली तीनों टाइप के top two best room heaters की। आते हैं सबसे पहले रेडिएंट के टॉप टू मॉडल्स के ऊपर। सेकंड नंबर पे हमने लिया है बजाज की तरफ से आने वाला Bajaj flashy. इसमें आपको सिंगल रॉड देखने को मिल जाता है जो 1000 वाट के पिक पावर से चलता है। इसमें आपको काफ़ी फास्ट हीटिंग देखने को मिल जाती है गाइस। बात करें अगर बिल्ड क्वालिटी की तो इसमें आपको nickel chrome plated mesh grid मिलता है जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बना है एंड इसमें आपको स्टेनलेस स्टील रिफ्लेक्टर भी मिल जाते हैं।
और इसमें गाइज 1.5 मीटर का कॉर्ड लेंथ आपको मिल जाता है, जो कॉटन कवर्ड है फॉर एक्स्ट्रा सेफ्टी। साथ ही साथ गाइज ये room heater ISI approved model है एंड इसमें आपको टू इयर्स की वारंटी भी देखने को मिल जाती है। तो गाइज ये एक बहुत डिसेंट सा room Heater होगा आपके लिए, अगर आप एक बजट room Heater ढूंढ रहे हैं तो इसकी हीटिंग से भी आप काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होने वाले हैं गाइज। एंड इसमें आपको काफ़ी कमाल के एंड फास्ट हीटिंग देखने को मिल जाती है। बात करें इसकी प्राइस की तो गाइज इसका प्राइस वेरी करता रहता है ऑनलाइन साइट्स पर। इसका best buying लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। गाइस अब बात कर लेते हैं फर्स्ट नंबर पे आने वाले Radiant room Heater के ऊपर। तो ये room Heater आता है बजाज की तरफ से, Bajaj RHX2 model. इसमें आपको दो हीटिंग एलिमेंट देखने को मिल जाते हैं जो कि हैं हेलोजन ट्यूब। ये दोनों tube guys 800 watt peak power के साथ चलते हैं, जिसका मतलब है guys one single tube 400 watt consume करता है। बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की तो गाइज इसमें भी आपको nickel chrome plated mesh grid देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बना हुआ है। एंड इसमें आपको डुअल सेफ्टी सिस्टम मिल जाता है, जिसकी मदद से हीटर ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है गिरने से या फिर टिल्ट होने से, जो काफ़ी अच्छा एक्स्ट्रा सेफ्टी आपको प्रोवाइड करवाता है गाइज। ये room Heater में भी आपको काफ़ी फास्ट हीटिंग देखने को मिल जाती है with noiseless operation. Cord length इसमें भी 1.5 मीटर का आपको देखने को मिल जाता है। ये मॉडल भी ISI approved है एंड इसमें भी आपको टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है गाइज। तो गाइज अब बात कर लेते हैं top two convection room heater के बारे में। तो सेकंड नंबर पे हमने लिया है AMAZON SOLIMO की तरफ से आने वाले एक कमाल का budget friendly convection room heater, जिसमें आपको 2000 वाट पीक पावर देखने को मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन की बात करें तो ये एक बेहतरीन स्लिक डिज़ाइन के साथ आता है एंड इसकी बॉडी फायर रिटार्डेंट प्लास्टिक की बनी हुई है। एंड गाइज इसमें आपको एक सेफ्टी फ्यूज मिल जाता है जो हीटर को ऑफ कर देता है आपकी सेफ्टी के लिए, अगर हीटर 126 डिग्री क्रॉस करता है तो। ये सच में काफ़ी अच्छी बात है गाइज। एंड इसमें आपको अच्छे क्वालिटी का मेटल ग्रिल देखने को मिल जाता है। बात करें इसके अंदर मोटर की तो इसमें आपको मिल जाता है 2400 RPM यानी रोटेशन पर मिनट वाला मोटर, जो काफ़ी फास्ट हीटिंग दे देता है आपके रूम को। एंड इसका एयर फ्लो आपको 10 फीट तक देखने को मिल जाता है, जो इनफ होगा मेरे हिसाब से small size to medium size room के लिए। इसमें आपको दो नॉब मिल जाता है जिससे आप हीट सेटिंग को एडजस्ट कर सकते हैं अपने रूम के एनवायरनमेंट के हिसाब से। एंड दूसरा आपको फ़ैन स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए दिया गया है। एंड इसमें भी गाइज आपको टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है एंड ये मॉडल भी ISI approved है। इस मॉडल की तरफ भी आप गाइज आग बंद करके हंड्रेड परसेंट जा सकते हैं। ये कमाल का एक बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट होगा Convection Heater अगर आप चाह रहे हैं तो। इसका भी best buying लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने पहले नंबर वाले Convection room Heater की तरफ। बजाज की तरफ से आने वाला Bajaj majesty RX11, ये भी एक कमाल का Convection room Heater है गाइज, जिसमें आपको 2000 वाट का पिक पावर देखने को मिल जाता है। लुक्स की बात करते हुए ये काफ़ी यूनिक राउंड शेप में वाइट कलर में मिलता है।
इसमें आपको हीट सेटिंग एडजस्ट करने के लिए नॉब भी दिया गया है, जो आप अपने रूम के ठंड के हिसाब से लाइक 1000 और 2000 वाट पर स्विच कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी बात है गाइज। इसमें भी आपको सेफ्टी फ्यूज़ देखने को मिल जाता है, जो ओवर हीट होने पर ROOM HEATER को टर्न ऑफ कर देता है। ये मॉडल भी I S I approved है गाइज। बात करें वारंटी की तो इसमें भी आपको टू इयर्स की वारंटी देखने को मिल जाती है। इस मॉडल के साथ भी आप जा सकते हैं गाइज, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको इसके साथ। इसके रिव्यूज़ भी ऑनलाइन साइट्स पर काफ़ी अच्छे हैं। इसका भी best buying Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइज अब फाइनली बात करते हैं top two oil filled radiator room heaters के बारे में। तो सेकंड नंबर पे हमने रखा है guys Morphy Richards 2500 watt oil filled radiator room heater, जिसमें आपको 13 फिन्स मिलता है एंड इसमें आपको 400 वाट का पीटीसी फ़ैन देखने को मिल जाता है, जो गर्म हवा को ब्लो करने एंड रोटेट करने के काम करता है। साथ ही साथ ये ROOM HEATER आपको नॉइसलेस परफॉर्मेंस भी देता है। एंड गाइज इसमें आपको एडजस्टेबल थर्मोस्टेट देखने को मिल जाता है, जिससे आप अपने हीटिंग को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकेंगे। एंड गाइज इसमें आपको सेफ्टी के लिए ऑटो थर्मल शट ऑफ मिल जाता है, जो हीटर को ओवर हीटिंग होने पर ऑटोमेटिकली ऑफ भी कर देता है। एंड गाइज सिमिलरली ये ROOM HEATER को आपके रूम के टेम्परेचर के हिसाब से ऑटोमेटिकली ऑन एंड ऑफ भी करता है, जिससे आप एक पीसफुल माइंड के साथ हीटिंग को एंजॉय कर सकते हैं गाइज अपने रूम पर। एंड गाइज मोबिलिटी के लिए इसमें आपको कैस्टर व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप ROOM HEATER को कहीं भी अपने घर पे इधर से उधर कर सकते हैं। एंड इसमें आपको टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है गाइज, जो काफ़ी अच्छी बात है। एंड मैं आपको बता दूं कि मॉर्फी रिचर्ड अब बजाज का एक हिस्सा है, तो आपको आफ्टर सेल सर्विस के लिए सोचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड ये मॉडल I S I approved है, तो आप आराम से इस मॉडल को ख़रीद सकते हैं गाइज। इसका रिजल्ट भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसका भी best buying Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे बढ़ने से पहले गाइज अगर आप कंफ्यूज्ड हैं कि ये फिन क्या होता है, तो इन शॉर्ट मैं आपको बता देता हूँ कि जितने ज़्यादा फिन उतनी ज़्यादा फास्ट हीटिंग। बेसिकली ये आपके रूम के साइज़ के हिसाब से भी डिपेंड करता है।
अगर आपके रूम का साइज़ लगभग 12 से 15 फीट कम है तो आप 9 फिन वाले ROOM HEATER की तरफ जा सकते हैं एंड आप पैसे भी बचा सकते हैं, क्योंकि इसकी प्राइस लगभग छः से सात आठ हज़ार रुपये के आसपास होगी। एंड अगर आपके रूम का साइज़ ज़्यादा है, लाइक 12 फीट बाय 15 फीट से भी ज़्यादा, लाइक 14 बाई 15 फीट या 15 बाई 18 फीट, तो आप 13 फिन या फिर 11 फिन वाले मॉडल के साथ से जा सकते हैं अपने हिसाब से। आते हैं अब अपने फर्स्ट नंबर वाले Ofr के ऊपर, जो कि है Havells ofr 13 fin model. ये ROOM HEATER 2900 वाट के पिक पावर के साथ चलता है। एंड गाइज इसमें आपको 3 पावर सेटिंग देखने को मिल जाती है, 1000 watt, 1500 watt and 2500 watt. And additionally आपको 400 वाट का पीटीसी फैन देखने को मिल जाता है, जो गर्म हवा को बाहर फेंकता है। एंड इसमें भी आपकी सेफ्टी के लिए आपको टिल्ट स्विच मिल जाता है, जो टिल्ट को ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके आपके ROOM HEATER को बंद कर देता है। एंड इसमें आपको ओवरहीट प्रोटेक्शन में मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छी बात होती है आपकी सेफ्टी के लिए। एंड गाइज इस प्रोडक्ट में आपको 2 इयर्स की ब्रांड वारंटी मिल जाती है। एंड इस मॉडल की भी अलग अलग मॉडल है गाइज, लाइक 9 फिन वाला मॉडल, 11 फिन वाला मॉडल एंड 13 फिन वाला मॉडल। मैंने पहले ही आपको बता दिया कि आप कैसे चूज़ कर सकते हैं अपने लिए।
गाइज ये room heater भी one of the best choice होगा अगर आप लोगों को Ofr लेना है एंड आप कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते क्वालिटी के लेकर। एंड अब बात करिए Havells 13 fin के प्राइस के ऊपर, तो इसका प्राइस भी आप चेक कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइज। गाइज यही थे कुछ टॉप मॉडल्स room heater के जो इंडिया में बहुत बिकते हैं एंड इनके रिव्यूज़ भी ऑनलाइन साइट्स पर कमाल के हैं। आज के इस वीडियो में गाइज इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो एंड इन्फॉर्मेटिव लगी हो। एंड वीडियो को यहाँ तक आपने देख लिया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। एंड कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट डाउन में कर सकते हैं। वीडियो को यही एंड करते हैं, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में और भी कुछ कमाल के बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट के साथ।